Hey everyone, welcome again to my channel. आज मैंने आप सभी के लिए बनाया है लोभिया। लोभिया यानी कि One Eye Kidney Bean. अलग अलग जगहों पर अलग अलग नाम से इसे पुकारा जाता है। तो ये बहुत ही सिंपल स्टाइल में बना हुआ है, फिर भी ये बहुत टेस्टी है, स्पाइसी है, टैंगी है, सब कुछ जो हमें चाहिए वैसा ही है। और चावल के साथ तो ये बहुत बढ़िया लगता है। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ कढ़ाई में ऑयल डालेंगे, उसके बाद थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच हींग पाउडर, एक चम्मच जीरा डालेंगे। जब जीरा चटकने लग जाएगा फिर हमें ऐड करना है प्याज। तो यहाँ पे मैंने ऑयल मस्टर्ड ऑयल लिया है, यानी कि सरसों का तेल, आप कोई सा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो प्याज, चार पाँच कलियाँ लहसुन और एक inch ginger यानी कि अदरक को मैंने चॉपर में ही चॉप कर लिया। अब इसे अच्छे से भून लेना है जब तक कि ये इसका कलर गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो आपको बहुत अच्छे से इसे हल्का फुल्का चलाते हुए बीच बीच में भून लेना है। अब देखिए ये इसका कलर कितना अच्छा सा आ चुका है, भुन चुका है हमारी प्याज। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पे चॉपर में ही तीन टमाटर, दो हरी मिर्च को चॉप कर, कर लिया है और ऐड कर दिया है। अब आप चाहें ना, अगर आपको टैंगी ज़्यादा पसंद नहीं है, यानी कि ज़्यादा खट्टा खट्टा आपको पसंद नहीं है, तो आप इसमें ना टमाटर थोड़ा कम भी कर सकते हैं, दो या एक भी डाल सकते हैं। एक चम्मच नमक डालेंगे जिससे कि इसको आसानी होगी पानी रिलीज़ करने में और जल्दी से गल जाने में। तो बस अब इसको ऐसी चलाते हुए थोड़ा सा अगर पानी की आपको ज़रूरत होएगी ना तो आप थोड़ा सा पानी भी ऐड कर लीजिएगा, अभी तो पानी की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे ही इसको बीच बीच में चलाते हुए मैंने हाई फ्लेम पे ही कुक किया है और टमाटर को गला लूँगी। अब मैं यहाँ पे ऐड करूँगी एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच कोरिएंडर यानी कि धनिया का पाउडर और आधा चम्मच garam masala powder. नमक ऐड किया हुआ है, थोड़ा सा और कर रही हूँ ऐड मैं। थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ जिससे कि इसमें नीचे चिपके ना ये मसाले को भी अच्छे से मिक्स हो जाए, भुन जाए। अब ऐसे ही मैं इस मसाले को भी ना हाई फ्लेम पे खुला ही पकाऊँगी चार पाँच मिनट के लिए, हल्का हल्का पानी डालते हुए। अगर पानी की ज़रूरत हुई तभी डालना है, वरना नहीं डालना है। अगर आपको लगेगा पानी की ज़रूरत है, मसाले अभी अच्छे से नहीं भुने हैं, ऑयल रिलीज़ नहीं हुआ है, तो आप हल्का हल्का पानी डालते हुए मसाले को भून लेना है अच्छे से। अब यहाँ पे ना मैंने एक डेढ़ कटोरी लोभिया को बॉईल कर रखा है पहले से ही, मैंने भिगाया नहीं था, डायरेक्टली बॉईल किया था पंद्रह बीस चौदह पंद्रह सीटियाँ लगा के। अब इसमें ना बॉइल्ड में ही मैं यहाँ पे ये लोबिया ऐड कर रही हूँ, का मसाला ऐड कर रही हूँ, जो मैंने मसाला बनाया है वो लोबिया में मैं ऐड कर रही हूँ। और ये ऑलरेडी मेरे बॉइल्ड हैं और अभी भी गर्म है मेरे ये लोबिया, क्योंकि अभी अभी बॉइल्ड ही हुए हैं, मैंने प्रेशर कुकर ओपन किया था। तो अब इसे अच्छे से ये पक चुका है, देखिए इस पर उबाल आ चुका है, तो अब ये रेडी है। अगर आपको और गाढ़ा करना है आप थोड़ा सा और पका सकते हैं। तो बस अब मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ करके चॉप coriander leaves ऐड कर दिए हैं। तो ये बिल्कुल सिंपल सा ही है, लेकिन ये बहुत टेस्टी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, मुझे बताइए आपको कैसा लगा।
अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो, आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट टाइम एक अगली नई रेसिपी में। तब तक आप इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए आपको कैसा लगा। लास्ट में गार्निश कर देंगे एक कोरिएंडर की पत्ती के साथ। Thank you so much. मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम। Bye bye.